हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे सभी JCOs के लिए, खासकर JCOs में pensioners के लिए एक बड़ी खबर के ऊपर। और JCOs के लिए जो है अभी OROP 2 का pension पेमेंट हुआ है और कई लोगों के जो है एरियर भी आए हैं। और दोस्तों आने के बाद से जो है <clears throat> हम बात करेंगे दोस्तों, अभी लेटेस्ट अपडेट ये है कि जिन जिन लोगों के क्रेडिट हुआ है उसमें जो pension में कितनी कमी है या कितनी बढ़ोतरी है उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि अब sparsh के माध्यम से जो है अकाउंट में क्रेडिट होना शुरू हो गया है एरियर और जो रिवाइज्ड pension है। और अब जो है वो टाइम है जब आप एग्जैक्टली मैच कर सकते हैं कि आपको आपके खाते में कितने रुपए आ रहे हैं जो भी आपका रिवाइज्ड pension है। और ये जो 5000 से 6000 की जो कटौती है वो किस बेस पे हो रही है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्योंकि मेन चीज़ ये है कि दोस्तों जो टेबल में लिखा था कितना आपका चेंज आ रहा है और कितना आपके अकाउंट में क्रेडिट हुआ है, ये दोनों जो है डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यही बात करेंगे कि अभी एक्चुअल जो अकाउंट में JCOs के कितने पैसे क्रेडिट हुए हैं pension रिवीजन के अकॉर्डिंग, और ये जो कटौती की बात कर रहे हैं वो किस बेस पे क्या हुआ है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पे आप पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों मैं आपको एक ट्वीट दिखाता हूँ जो कि अभी 10 मार्च का ही ट्वीट है और ये मेजर जनरल सतबीर सिंह जी के ट्विटर हैंडल से। इसमें दो चार बातें लिखी गई हैं, जिसमें हम लोग जो मेन जो हम बात कर रहे थे वो ये था कि JCOs pension reduced rupees five thousand six thousand, P M R एक July to six November fifteen given O R O P but denied O R O P two. उसके अलावा दोस्तों जो इसका पार्ट है वो ये है कि जो ये कमी हुई है ये वो कह रहे हैं कि T D S being deducted from arrears, जहाँ पे ये उम्मीद की जा रही थी कि इतना लेट हुआ है, जो pension 2019 से लगना था वो अब लग रहा है, लेकिन जितना भी अमाउंट आ रहा है उसमें से आप देख सकते हैं कि T D S being deducted from arrears, और यहाँ पे government should pay interest at the at the rate nine percent, और इसमें जो है अभी आप देख सकते हैं कि JCOs pension reduced rupees five thousand six thousand. इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे भी देख सकते हैं आईएसएम ने पीएमआरएम चीफ को लेटर लिखा है। आईएसएम एएफटी में लीगल केस भी डाल रहे हैं। एडवोकेट सेलेक्ट कर लिया है और जनरल सेक्रेटरी इस केस को सुपरवाइज करेंगे। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, ये है अभी लेटेस्ट जो कि आपको एरियर मिला है, वो टीडीएस कट के मिला है और साथ ही साथ इसको दोबारा से इसकी जो है केस करने की बात की जा रही है। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी JCOS के लिए, pensioners के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.